Welcome friends, आपका हमारे YouTube channel Acharyam में स्वागत है। लास्ट वीडियो में भारतीय रिजर्व बैंक के officergrade बी की वैकेंसी से संबंधित वीडियो अपलोड किया था और आज आपके लिए प्रस्तुत है reserve bank of India की असिस्टेंट मैनेजर की वैकेंसी। दोस्तों, असिस्टेंट मैनेजर का यह पद राजभाषा अधिकारी एवं प्रोटोकॉल सिक्योरिटी ऑफिसर के लिए है। तो देखते हैं इसकी संपूर्ण जानकारी और चलते हैं भारतीय रिजर्व बैंक के वेबसाइट में। भारतीय रिजर्व बैंक के वेबसाइट में जब हम चलते हैं तो इसका होम पेज ये खुलता है। आप यहाँ देख पा रहे हैं कि यहाँ पे कोई भी वैकेंसी से रिलेटेड हाइपर लिंक नहीं दिया हुआ है। हमें परेशान नहीं होना है। हम इस पेज के सबसे लास्ट में चलते हैं और हम देखते हैं कि यहाँ पे opportunity at the rate of RBI लिखा हुआ है। हम यहाँ पे इसको क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद जो पेज खुलेगा वो ये खुलेगा, जिसमें यहाँ पे करेंट वैकेंसीज लिखा हुआ है। करंट वैकेंसीज में हम कर्सर यहाँ ले जाते हैं, वैकेंसीज लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये वाला हमको मिलता है। तो यहाँ पे जो सेकंड नंबर का है, चूँकि ये ऑफिसर इन ग्रेड बी, इसकी वीडियो बना चुका हूँ, इसका जो वीडियो का लिंक रहेगा वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से आप इसका वीडियो देख सकते हैं। आज की वीडियो सेकंड नंबर की है, direct recruitment for the post of assistant manager Rajbhasha and assistant manager protocol and security in grade A panel year 2021। यहाँ पे इसको जब हम क्लिक करते हैं तो एक सामान्य इंस्ट्रक्शन वाला पेज ओपन होता है। यहाँ पे हम सारी जानकारी इसमें देख सकते हैं। यदि आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे ये PDF का निशान बना हुआ है, तो डिटेल नोटिफिकेशन आपको यहाँ से उपलब्ध हो जाएगी। हम देख लेते हैं इम्पार्टेंट इंस्ट्रक्शन क्या क्या है। तो यहाँ पे जो इसको पब्लिश किया गया है 28 मार्च 2022 को किया गया है, अभी ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं। फिर candidate to ensure their eligibility for the post, आपके पास होना क्या चाहिए, तो आप सिटीजन ऑफ इंडिया हो या कि माइग्रेटरी हो और परमानेंटली इंडिया में सेटल हो गए हों। मोड ऑफ एप्लीकेशन जो रहेगा पूरा का पूरा ऑनलाइन रहेगा। यहाँ पे जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक है ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स में वेबसाइट लिंक कब ओपन होगी, कब तक खुली रहेगी और कब तक फॉर्म भरा जाएगा। तो ये मार्च 28 2022 से ओपन हो चुकी है, अप्रैल 18 2022 शाम 6 बजे तक ये खुली रहेगी। इसके बीच में आप फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो है वो 21 मई 2022 को होगा।
यदि फॉर्म भरते वक्त आपके पास कोई क्वेरी है, कुछ प्रॉब्लम हो रही है, payment fee, payment of fee, intimation charges, downloading of admission letter, इससे रिलेटेड, तो आप यहाँ पे अपने वैलिड ईमेल के साथ, वैलिड ईमेल से आप cgrs.ibps.in पे आप मेल कर सकते हैं। उसमें आपको मेंशन करना होगा RBI officer in grade A Rajbhasha slash protocol and security, जो भी आपको भरना हो। फिर हम और इसमें इस पेज के और नीचे आते हैं, इसमें हम आते हैं तो ये हमको मिलता है टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज। तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज में असिस्टेंट मैनेजर राजभाषा अनरिजर्व की 3 पोस्ट, SC की 2, शेड्यूल्ड ट्राइब्स की 1 और ये total 6। Assistant manager protocol and security में 1, 2 और ये 3, टोटल हो गई 9। कम पोस्ट में हमको बिल्कुल परेशान नहीं होना है कि होगा नहीं होगा। हमको कई बार ऐसा होता है कि हम कम पोस्ट देख के फॉर्म नहीं अप्लाई करते, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए। अब हम इसके और नीचे आते हैं और इसमें देखते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वगैरह क्या क्या है। तो ये रही एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। देखने के पहले हम जॉब रिक्वायरमेंट्स देख लेते हैं कि आपको वहाँ पे राजभाषा अधिकारी के रूप में असिस्टेंट मैनेजर जब बनेंगे तो आपको करना क्या होगा। तो मुख्य काम अनुवाद का है, इंग्लिश से हिंदी एंड वाइस वर्सा, हिंदी से इंग्लिश। क्यों करना है? क्योंकि जो reserve bank of India के जो रेफरेंस के अंतर्गत जो डॉक्यूमेंट्स होंगे, मैनुअल्स होंगे, जो पब्लिकेशन होगा बैंक का, जो प्रिंटिंग कराना होगा, उनको पूरा का पूरा अनुवाद करना होगा। दूसरी चीज़, जो गवर्नमेंट की पॉलिसी है कि हिंदी को बैंकों में इम्प्लीमेंट किया जाए, उसको करना पड़ेगा। और तीसरी चीज़ जो है, बैंक के जो स्टाफ हैं उनको हिंदी टीचिंग स्कीम के अंतर्गत भी सहयोग करना पड़ेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आप देख लेते हैं असिस्टेंट मैनेजर के एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। तो second class, master degree in Hindi, Hindi translation with English. आपके पास ट्रांसलेशन में हिंदी इंग्लिश में आपके पास डिप्लोमा होना ज़रूरी है, क्योंकि ये अनुवादक की ही पोस्ट है। और नीचे चलते हैं, देखते हैं एज। तो एज का जो कैलकुलेशन है 1 मार्च 2022 के बेस पे होगा। यहाँ पे आपका जो जन्म है 2 मार्च 1992 के पहले और 1 मार्च 2001 के बाद का नहीं होना चाहिए। आपकी एज 21 और 30 साल के बीच में होनी चाहिए। और नीचे आके देखते हैं क्या क्या दिया है इसमें।
इसमें स्कीम ऑफ सिलेक्शन एग्जाम कैसे होगा, तो पेपर दो होंगे, first second, first objective, second आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा। फर्स्ट पेपर का जो सिलेबस है वो reasoning, English language, general awareness with special references to banking, economics, commerce and allied subject और professional knowledge official language, जिसके लिए आप पेपर दे रहे हैं। सेकंड पेपर जो होगा डिस्क्रिप्टिव टाइप का होगा। टोटल मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स इसमें रहेंगे 200। इसी के बेस पे आपका सिलेक्शन होना है। अब आ जाते हैं assistant manager protocol and security में। सिक्योरिटी का काम क्या रहता है? Watch and ward arrangement as internal security guarding treasures vault. जो वहाँ पे ट्रीजर वाल्ट जो होता है, जहाँ पैसे रुपए रखे रहते हैं बैंक में, ठीक है, जो आने जाने का रास्ता हो, एंट्री एग्जिट पॉइंट हो, सीसीटीवी से सर्विलांस करना हो, मॉनिटरिंग, रिकॉर्डिंग, ये ऑफिस के बिल्डिंग में, प्रोटोकॉल ड्यूटीज़ में, मेंटेनेंस, सिक्योरिटी, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत है। इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो ये है कि आपकी सर्विस आर्मी, नेवी या एयरफोर्स में कमीशनड ऑफिसर के रूप में 5 साल का होना चाहिए। एज कैलकुलेशन 1 मार्च 2022 में 25 से 40 साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। सिलेबस, टेस्ट ऑफ रीजनिंग, इसमें एक ही पेपर होना है, reasoning, test of English language, general awareness with special reference to banking industry, test of professional knowledge. Total marks रहेंगे 200। और आगे देखते हैं क्या दिया है इसमें। हाँ, application fees and intimation charges क्या रहेंगे जो नॉन रिफंडेबल रहेंगे। SC ST PWBD के लिए intimation charge only 100 rupees, general OBC WS के लिए 600, और यदि आप RBI का स्टाफ है तो उसके लिए ना इंटीमेशन चार्ज लगेगा और ना ही कोई एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी। एग्ज़ाम सेंटर देख लेते हैं कहाँ कहाँ। तो जो देश की मुख्य मुख्य सिटीज़ हैं एरिया वाइज, अहमदाबाद, जम्मू, कोची, लखनऊ, कोलकाता, चेन्नई, पटना, पुणे, हैदराबाद, रायपुर, तिरुवनंतपुरम और MP में भोपाल में। ये हैं इसके एग्ज़ाम सेंटर। अब आपको मिलेगा कितना मंथली, तो बेसिक है इसकी 44,500 रुपये और जो मंथली ग्रास इमोल्यूमेंट्स होगा अप्रोक्सीमेटली 90,100 रुपये। अच्छी पोस्ट है, हम कामना करते हैं आप लोग भरें, आगे बढ़ें। आपको अप्लाई कैसे करना है तो RBI की साइट में जाना है, ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिंक में, और उसमें जो जो आवश्यक चीज़ें हैं उनको भरना है। तो ये रहा आपका पूरा डिटेल नोटिफिकेशन। इसका जो लिंक है वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन वाला जो लिंक है जहां आप फॉर्म फिलअप करेंगे उसकी भी लिंक मैं एप्लीकेशन बॉक्स में दे दूंगा।
ऐसे ही अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे चैनल Acharyam को सब्सक्राइब करें। Thank you.